नमस्कार, गुड़ुनिंग, महराश्र कारम असोसेशन के सोचल मीडिया प्लाटफोंप पर जुड़ेवे सभी दर्शकों का क्यारम प्रेमियों का और खिलाडियों का मैं मंदार दिल की गहराई वह से आरतिक स्वाकत करता हूँ, मेरे साथी कॉमेंटेटर भी जुड़े हुए है किशोर वागले जो इंग्लीश के कॉमेंटर है और यहाँ पर हम देख सकते दोनों थर्ड और फॉर्ट प्लेस के तुछ खिलाड़ि जो हमें दिख रहे हैं वो बीट हुए थे हैं सहील पाशा करनाणार के खिलाडी से तो सारे नि बहुत बहुत कि ठीजी थे और पिर नंद फोर्फ प्लेस में किस की ऊगी और प्रॉर्थ किस की होगी यह टैंह हो करने के लिए इन दोक लाडियों में साथ सब्सक्राइए तो सब्सक्राइज सब्सक्राइब महाराथ को यहात माहराषित्रों गाफ्रवुट टूर्नामेंट 2020 2024 में सभी खिलाडीों का दर्शकों का मैं हर्दिक स्वागत करता हूं और आपको बताना चाहता हूं कि चैलेंजर यह नाम क्यों दिया गया विकॉज चैलेंज है इस टूर्णामेंट में कि आप सिर्फ कोईन आप तफ नहीं कर सकते हैं चलिए ब्रेक को शुरुवात होते हैं आम देख सकते हैं बहुत ही अच्छा ब्रेक यहां पर प्रशांत ने टॉस जीत कर यहां पर ब्रेक अपलाई किया है देखे धर और फॉर्ड प्रेस इंपोर्टन कियो है तो इसलिए कि पहली बात तो यह T有點 होता है कि फाइनल और फाइनल के दो खिलाडियों के बाद तीशरा कौन सा खिलाडी है जो तीसरे पोजिशन पे है और चौता कौन सा है जो चौते पोजिशन पे है ये तो एक बात होगी सेकंड इनामी राशी की अगरम बात करें प्राइज मनी तो उसमें भी डिफरेंस है जो थर्ड पोजिशन पे होगा वो खिलाडी को 75,000 रुपीज का प्राइज मनी है जो फोर्थ पोजिशन पे होगा उस खिलाडी को 50,000 का प्राइज मनी है तो 25,000 का बड़ा डिफरेंस तो ह प्रॉफी में भी कुछ डिफरेंस होने की संभा होना है तो ये सारी चीजे मद्दे नगज़र रखते हुए खिलाडी देखते हैं किस तरीकी का खेल करना प्रसंद करेंगे ये दो खिलाडी यहाँ पर योगेश दोंगडे को कोई अच्छा चांस नहीं है ब्लैक केरमेन को पॉकेटिंग करने का लेकिन प्रशंद को बंप है और बंप का इस्तमाल प्रशंद देखते हैं कि इस तरीके से करेंगे बहुत सुन्दर तरीके से बंप का इस्तमाल करना चाह रहे थे किया भी लेकिन मन चाहिए पोजिशन यहाँ पर नहीं दिखते हुई प्रशंद को जो फिनिश पोजिशन आनी चाहिए थी वो यहाँ पर नहीं आई ये लेकिन प्रशांत है वर्ल्ड चैंपियन है फॉर्मर तो डिफिनिटली कही न कही कोशिश करेंगे इस पोजिशन को फिनिश में तबदिल करने की और काफी सुन्दर बहुत सुन्दर तरीके से यहां पर खेला आए प्रशांत नहीं यहाँ पर क्या कर सकते है क्या क्वीन खेलने की कोशिश करेंगे या पीच में से वाइट को खेलेंगे देखें डिफिकल्ड था जो फोर्स जो एंगल चाहिए वो नहीं मिलता टकराव होता है दो केरम मैन के बीच में और उसी की वज़े से यहाँ पर टन पास होता हुआ और क्वीन की कोशिश सोची है लेकिन क्या खेलेंगे तो उसी के लिए खेल रहे है और हाफ आर्टेडली खेला पूरे मन के साथ नहीं खेला कहीं न कहीं मन में दुविधा थी और उसी की वज़े से यहाँ पर क्वीन पॉकेट के नजदी जाकर रुकती हुई अगर ये आखरी करम मैन को प्रशान ने पॉकेट कर दिया तो एक बड़ा बोड दस पॉइंट का लेकिन नहीं एक चांस मिलता है योगेश डोंगडे को और योगेश डोंगडे ने पहले ही डिफिकल्ट थम को खेला और उसके बाद स्टेट करम मैन को पॉकेट करने के चक्कर में उन्हें ने एक टन पास किया है प्रशान को प्रशान ने फाइदा उठा लिया पहले ही बोड पर नाइन पॉइंट बटोर लिये ये भी इंपोर्टन मैच है दर्शकों को मैं कहना चाओंगा कि ये मैच भी बहुत इंपोर्टन है क्योंकि इस मैच को जीतने वाला खेलाडी थर्ड प्लेस लेगा और 75,000 के साथ साथ चमचमाती हुई ट्रॉफी भी लेगा तो देखते हैं प्रशान्त पहले ब्रेक में नो पॉइंट यहां पर दिके लॉग ब्रेक खेलते हैं लेकिन ब्रेक जाते वक्त ही लग गया ब्रेक फ्रेम से आना चाहिए तो जब वो ब्रेक कर रहे थे तो जाते वक्त ही ब्रेक टक्रा गया है और उसी के वज़े से जो वो चाह रहे थे वो नहीं हो पाया देखिए वाइट केरम मैन की पोजिशन बहुत ही अच्छी तरीके से यहाँ पर खेला है लेकिन क्या क्वीन को क्लश्टर के अंदर डाल देंगे नहीं कुछ अलग कोशिश यहाँ पर योगिश धोंग्डे द्वारा फिर एक बार हलकी हाते से क्वीन को ओपन किया है अब की बार देखते हैं दोंग्डे क्या कर सकते हैं और अब की बार क्वीन को एक जोरदार श्टूक खेल लिया उन्होंने और अच्छा मोका योगिश के पास connection के मादध्यम में केलने की कोशिश लेगिन जो खेल रहे हैं वो पास नहीं हो रहे हैं अब प्रशांत क्वीन को नहीं छोड़ेंगे Queen के लिए प्रशान्ट जरूर खेलेंगे Queen को pocket कर दिया प्रशान्ट ने क्योंकि cover यही था जो cover वो उन्होंने रखा हुआ था तो Queen को भी pocket कर दिया है बहुत ही खुबसूरत तरीके से यहां पर और यह बहुत अच्छी कोशिश प्रशान्ट की रिबॉन के माद्यम में खेलने का प्रयाज काफी सुन्दर तरीके से इस रिबॉन को खेला है लेकिन तीन करम मैं जो बच्ची है प्रशान्ट के फ्रेम में उसका क्या करे और बहुत सुन्दर डबल पंच करने का प्रयास देखे प्रशान्ट को फिनिश है मुझे ऐसा लग रहा है दिखाई दे रहा है अगर यहां पर टन पास होता है न तो फिर प्रॉब्लम हो सकती है योगेश को क्या बात है बहुत सुन्दर अब की बार मुझे ऐसा लग रहा है ब्लैक करम मैं को टच करते हुए खेलना चाहिए लेकिन देखिए क्या नजाकत से उन्होंने खेला है अब अब शायद कुछ अलग सीन हो सकता है यही मैं बताना चाहरा था कि अब शायद अलग सीन हो सकता है और अब की बार फिर एक मिस्टेक नहीं कह सकते हैं लेकिन मिसिंग जरूर कह सकते हैं और देखना चाहते हैं हम यहाँ पर प्रशान्त यह देखिए अच्छी कोशिश है क्या पात है ब्यूडिफुल ब्यूडिफुल शॉट में माहिर है प्रशान्त अब शायद उसी कैरमेन को लेना पड़ेगा प्रशान्त को क्योंकि स्ट्राइकर तो ब्लाक पर आना ही चाहिए वरना फाउल हो जाएगा और बहुत सुन्दर बहुत सुन्दर तरीके से प्रशान्त ने इस पोजिशन को हैंडल किया है बहुत ही बहतरीन तरीके से अब देखे योगेश टोंडे शायद राइट हैंड की क्याप में खेलने का प्रयास है लेकिन यहां पर देखे ब्रिटिश शॉट योगेश टोंडे का वो इतने जोरो से उस कट को खेलना चाह रहे थे लेकिन वो शॉट नहीं गया और यहां पर दो ब्रेक के पश्चाथ डेफिनेटली स्कोर बोर्ड हम देख सकते हैं 14 पॉइंट पर पोज़ गये हैं प्रशान्त मूरे दो ब्रेक के पश्चाथ यह थर्डन फॉर्थ पोजिशन का मैच दो दिगच की लाड़ियों के बीच में योगेश दोंगले नैशनल चैंपियन प्रशान्त मूरे फॉर्मर वोर्ल्ड चैंपियन तिसरे ब्रेक की शुरुआत छे ब्रेक के तीन सेट खूब सुरत बहुत अच्छे बहुत ज्यादा खूब सुरत और देखना है कि इस तरीके से एंगल खिलेंगे दोनो बाचु बंप अपमलाय कर सकते हैं प्रशान्त लेकिन कौन से साइड में बंप खेले ये सोचते सोचते बंप मिस हो गया है अब एक अच्छा मौका है योगेश दोने के पास क्या बात है खूब सुरत बहुत खूब सुरत काफी अच्छे खेल का प्रयास यहां पर इस बार क्रॉस टपल की कोशिश होगी या फॉलो की कोशिश होगी बहुत अच्छी तरीके से यहां पर खेलाता लेकिन फॉलो कर नहीं पाया है इस सिचुएशन में देखे डबल खेलने का प्रयास और कोशिश यहां पर योगेश दोने की मिसिंग प्रशान की तरफ से देखते हैं टच्छ पर खेलने की कोशिश और उसमें कामिया भी मिलती हुई योगेश को योगेश अब आगे क्या करेंगे बलाक को खेलते वाद ट्वीन को थोड़ा धकेल देंगे और वैसा ही करना चाहरे थे लेकिन देखें आज कुछ अलग हो रहा है मतलब जो वो करना चाहरे वो एक्जसेक्ट ली नहीं हो रहा है और यहां पर प्रशान से चांस मिलता हुआ योगेश को ग्रांस खेलेंगे योगेश और जगा बना ली क्वीन को खेलने के लिए ये बैड लख बहुत अच्छा प्रयास्ता क्वीन को पॉकेट करने का लेकिन पॉकेट नहीं कर पाए चांस मिलता है प्रशान को बहुत सुन्दर क्या बात है और यहां पर डबल टच या हेड़कट क्या बात है फाइन्टास्टिक बहुत बहुत बहुतरीन तरीके से शार्प हेड़कट को अपलाई करते हुए इस बोड को खतम कर दिया है प्रशान्त मोरे आफ महराश्रा पहुँच गया है चार पॉइंट को लेकर 18-18 पॉइंट पर तीन ब्रेक के पश्चा बिक स्कोरिंग गेम लार्ज स्कोरिंग गेम क्या कहते है यहां पर तीन ब्रेक अभी भी बाकी है शेश है बैलन्स है देखते हैं योगेश धोंगडे किस तरीके से यहां अपलाई करेंगे इस पोजिशन को अब की बार ब्रेक बहुत ही सुन्दर वाव ब्यूडिफुल नाइस ओपनिंग अब देखिए इस केरम मैन को खेलते वक्त थोड़ा स्ट्रेट एंगल होगा जरूर और इससे और एक वाइट केरम मैन को ओपन करेंगे हो देखिए कि इस खूब सुरती के साथ उन्होंने इस पोजिशन को खेला है आगे शॉट को खेलने के प्रयास खूब सुरत तरीके से यहाँ पर शॉट को खेला देखिए अब ये वाइट केरम मैन अगर वो पॉकेट करने में कामियाब हो गए यहाँ पर इंडिंग में कुछ न कुछ इशू हो रहा है योगेश दोंगे द्वारा देखिए कितनी खूब सूरती से उन्होंने डिफिकल्ट ब्लाक करम मैन को इजी किया है क्वीन को खेलने की कोशिश यहाँ पर और पीन को खेलते वक्त उन्होंने मिस कर दिया है अब फाइदा उठाना होगा योगेश जोंडे को क्योंगी शॉट है बहुत सुन्दर और यह शॉट भी लग गया यहाँ पर अगर यह शॉट सही तरीके से अपलाई किया तो फिर नौ पॉइंट मिलेंगे क्या बाद है बहुत सुन्दर काफी खूबसुरों तरीके का फिनिश यहाँ पर चो चाहिया था वो मिल रहा है अभी योगेश जोंडे को एक बड़ा बोड के तलाश में थे योगेश और मोके का फाइदा उठा दिया जहां मोका मिला उनको क्वीन जब मिस कर दी प्रशांत मुरे ने बहुत सुन्दर तरीके से योगेश डोंडे ने 9 पॉइंट से 4 बोड पर अपनी मोहर लगा दी और इस गेम में वापिसी करने का प्रयास किया कि एक उपसुरत ब्रेक यहां पर ओपन किया है काफी सुन्दर एक पंप है योगेश प्रशांत के पास लेकिन इस शॉट को खेलने के बाद शायद वह खेलेंगे ऐसा मुझे लग रहा है तो यह बंप सीजर ग्रीप से वह उपन करना कि नहीं उन्हें बंप को उपन नहीं किया और यह अगर पॉकेट होती तो कुछ अच्छा देखने मिलता लेकिन अब यह चाहेंगे कि मैक्जियूम कर्मैन को पॉकेट कर लूँ कि बहुत अच्छे बहुत कुपसुरत तरीके से यहां पर एक एक क्यर्मन को पॉकेट करने में कामिया भी और यहां पर अगर मिस्टेक नहीं होती तो शायद अच्छा मोखा था योगेश डोंगले को बड़े बोर्ड के साथ वापिस ही करने का क्यों पता नहीं लेकिन मुझे भी ऐसा ही लग रहा है कि यह बोर्ड भी शायद अगर नो मिसिंग खेले योगेश लेकिन मिसिंग ही हो रही है तो क्या करे यहां पर मिसिंग की वज़े से बोर्ड चला जाएगा प्रशान के हाथों में और प्रशान से भी मिस होता हुआ द और यहां पर चांस मिलता है प्रशान को इस बोर्ड को फिनिश करने का साथ ही साथ इस सेट को भी जीतने का क्योंकि इस बोर्ड को अगर उन्हें ने फिनिश कर दिया तो फिन उन्होंने खेली है और डेफिनिटली चार पॉइंट मिलिमा उनको मिलेंगे यहां पर तो छे पॉइंट मिल रहे हैं तो डेफिनिटली प्रशान्त मुरे ने इस सेट को जीत लिया है अब सेकंड सेट जो शुरूआत होगी उसी सेट को आपके सामने लेके आने के जए मेरे साथी कमेंटर किशार अगले जी रेडी है तो प्लीज विलकम किशोर जी तेंक यू मन्दार और रेए बूर अवरे गुड आफ्टरनून तो अल्ड विवर्स अवसेल विडिया प्लक्रम ओव् महरास्ता करमासो recommends you challenge facebook live Instagram and Twitter Friends this is a very vital match for the third and fourth place Prashant Mori winning the first set quite easily and now he is leading one day to love against yoga stong ray both are from Maharashtra you get only जाहिजी काई प्रस्तों वर्ट इसेट ऑट बतीन है थाड़क टेसे जोरू और रिकान जसे प्रस्तों मरें और जह जार जाए लोर्ट आठना नचाम फटनी हैं नाहिए जच्छंट और जाएक टॉट प्रस्तों के वे जाएक विता लिए नवंग झार्शन अथा जार्ण ज बेबारि वीनों सहिनों प्लाग की बडियां प्लाग के रोन Member प्लाग काथ मेव थे थए फन्याक प्लाग के प्लाग केमा घर स्थीन प्लाग की मेव घर युल है क् सेर वैबस एर एंप द्दिव इनुदा है है और रे सट भुटे प्रुट मौर जब गैंट सिर हम धुटकानी छार पियर बॉकाटू. लेकोज्य फुटध प्रॉट मेर सेवा थैं proveniny क्यों पर्षा दूंग्मिने लीट तुटे। प्रोंट टॉक्ती बिजी अप्रॉट कि या प्यून थैराज। उन्हें पूराज। करें प्यून राजज। च्यून अच्ट फू इज पूट तो फूंग subscribe नो अदो विशे कारी लिए हो गरी की घर इसन फसके लोगेश, वुब यजे लिए, वाधने कारी लिए लाहँ है। as very good shot and now we will definitely go all out pocketing well what is it going to do remove the white from there yes and rocket the last one oh कि पम्यार्फाद जार्फ डियॅर्म मोडे양 जारे लाजन है इसक्णा यह पस्केपर हा boiler विजि शुए लिए यहाल।। विए लुट वीज़ लुट वग्ट लुट वूट लुट लुट एंड वरेस सू अ को लगर वे लुट लुट। अज क्राम प्र्राशन मुर्णी और नियुग योगेश्या इक लिए अएंगा लुग्त् नचेखाविड है प्राशन मुर्णी। कbenवते हैं रयाकि राली है ड्मा फ्काइब दीन करहन पहेंक नहें- civ危 отнош फ्का विट सेंट प्लेजभा इंड पाफें तो इल टो शॉंग टो तो pasóतो फिर प्लेज़ इर रप प्रशान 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 प्रशा बोर फ shaft प्रशवानमुरय लुगा अधॉट॑ रग। टार Peace ra लिए्यानमुरे ःटपतने nei एस किक आपके न् है एप में ठाहे कि कंग प्रसकाडा होग पाला अट लुग। है ल ponieważ यह पू है प्रॉटिपंगा अले लुग इइं भुड़्यूं सी इस फांटलु आ विन 11 पूंस this time we fight it out, I know. His capability is capable of fighting, now punching and blocking the pocket there at the right hand side of Prashant Morrowion, the match is not yet over, take it from me. But it all depends on the situation how he plays next. Single fight. Oh, Prashant! all of the striker and now black is obstructing the path there but now he will definitely pull back would pull back prasanth has to think but prasanth is quite a steady player he will see the position he studies the position simply push that white in the corner and freeze his own black and this two shots his expectation was to free three blacks two are easy now and now glance attempt can be made that's why prasanth needs to take that black force or he has to drop the opponent's white he prefers to cut and release but i think what is he going to do glance first so yogashtongde glances brings back that black is going to attempt a rebound for that connection white to white yes and again same white he will definitely try to block the pocket or pocket it yes he pockets it and now connection of course connection or queen what he prefers oh just to miss that had it been pocketed then big board of about 10 points towards his own that's miss when he's pocketed single cut oh just miss fire visco there just miss this white was blocked prasanth again gets a chance prasanth moray leading by 10 points has a chance here if it go match goes to the third set then it will be anybody's game so prasanth wants to finish it in two sets itself center queen missed by prasanth very rarest of miss oh i don't know what he was doing cut and bringing the striker to this pocketing of this black but misses it and prasanth gets a easy queen and confirmation and now he may go all out for finish let's see what he does no touch black is expected yes and now third pocket oh what is he going to do follow the white follow yes he miss now there is a gap can he cut it sharp prasanth no he misses no he misses and now there is chance for yogesh thongde to take a third board in his favor with one point so to take him to two against levin of prasanth mori prasanth is on levin yogesh thongde two board number three completes so fourth board of the second set it would be rasanth to strike rasanth will be striking the fourth board of the second set rasanth lead one set to now those who are tuning in late this is maharashtra open caram challenges trophy organized by maharashtra caram association live streaming you are watching viewers and it is cut off you all the viewers and subscribers get the pleasure give you live streaming of this tournament which is the highest price money caram tournament ever been organized and this is organized by maharashtra caram association and here is okay strong day trying to make something different but fortunately could not pocket the black and its intention was clear but that white touching that black then only he can get it get the support but no we will wait wanted to remove that black by pocketing that white double here as was the intention of prasanth and here it looks for me that it's a finish for him but let's wait and see how he finishes that's good one good pocketing and now press shot hard press yes just miss can he go for fallout for finish yogesh one pocketed second hard one hard one and can he release no he's going single oh that's fantastic catch that's a quality that's a quality of finish quality finish by yogesh dongade and with this he's coming closer and now he has got a strike an interesting situation here now can he do can he take this board up to the third set then it will be anybody's match five points difference strike with yogesh dongade okay he has to be careful while striking because his stroke failed in the previous occasion here yogesh dongade strikes very and now good position very good shot so he already pocketed and now good position बहाचे ब्रचल इन है और यह को व्हाच्ण बीज बाच्छ इा बाच्छ तो टो व्हाच्ण उसक्ति प्रशाँ कोई विडिश्ण हो बौत ट्रव्ट इसा है और वहाच्ट सब और दो फड़िए स्वेकंप्राशिश हुड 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 है वीजसी चाहिड हब प्रशाने ले खबीड हुड हुड हैYgemiddagb भज自व गइशड हुड हुड वीजची से डाध झार टॉम लेbereich दो GB two rb ब horseा प्रैंबरु हो ली सब बस्ता कि हैं, सब्सक्या खैज प्रैंबरु भॉली की रीजमा रीकल्षा खैजरा कॉ sicते। है। दि्धेज की देज 실ना वीजमारशप्टरथ लीजमें खैजमारा Запाशा ठाह्रा हैं? is host, you are कर जकोर ंजे ता है,what खब भूब भी दॉब कर दोने, जंट अजए खुब बने लाँ अपन पर दोगे च्ट्रांट जा्ते अः कम धिस जाुड़ा टूरि से पुप्ट डंगे now first he will pocket this black and then he will try a queen he has got a handy confirmation there available he will definitely try to reduce and two white two blacks here to be pocketed and which are difficult definitely will try try and misses definitely he will try this white good one and now double go for double if he focus it then it will go to nine for him oh instead of double he attempted street cut and miss and now rasanth will definitely try to pocket this one to do the scoring and he misses it now it will be interesting to see can he cut it or double it whatever he expect oh solid cut that's the cut of the day what a cut it is with two black caravan on the board more of two in favor of yogesh jongri to take him to eight now difference of three points what's the strike with the strike is with prashant mori queen plays very vital role in this last board of the second set which has been striked by prashant mori prashant mori interesting situation three points difference prashant to strike the last board of the second set good break queen in the cluster safe boom oh trying to release that queen and finish it off prashant but not what he has expected has happened shant still continuing his strike just pushing that lightly but now he will definitely try to pull it to his end queen is freed important is queen queen is very vital oh this is missed queen is available handy confirmations is also available just pushing and clinching that match now there is absolutely nothing to worry so far as prashant mori is concerned because only two white caramines there this one is pocketed so far as prashant is concerned he will also reduce this one and now the last one double i am perfect in the pocket and with this prashant mori takes the third position and now the last one double i am perfect in the pocket and with this prashant mori takes the third position of 75 000 rupees and the third position of 75 000 rupees and the shining trophy is his and the loser jokish tongade will be awarded with 50 000 rupees and now give us this is all for the semifinal so to tell you that prashant mori has won this semifinal loser semifinal and he has the instinct of becoming the third runner of the third position and fourth runner of the third position and fourth